फ्रेंड, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं J A M V S G U Y, मतलब Jamaica Tallawahs versus Guyana Amazon Warrior के बीच में जो मतलब चौथा यहाँ पे C P L T twenty I का मुकाबला खेला जाएगा। काफ़ी अच्छा मुकाबला आप लोगों को देखने को मिलेगा गाइस, जहाँ जमाइका की टीम अपना दूसरा मुकाबला खेलने वाली है, वहीं गुयाना की टीम अपना कैंपेन का स्टार्ट करने वाली है, मतलब पहला मुकाबला खेलेगी। तो ऐसे में देखो जमाइका के काफ़ी प्लेयर के बारे में तो सारे लोगों को मालूम चल गया होगा, लेकिन गुयाना की तरफ से क्या कुछ प्लेयर्स रिकॉर्ड रखते हैं और क्या कुछ इनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है, वीडियो में हम लोग सब कुछ डिस्कस करेंगे। तो without wasting your time video को हम लोग यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, देखो आप लोग मतलब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ पहले तो सब्सक्राइब कर लेना यूट्यूब चैनल को और ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। बाकी देखो ये टेलीग्राम का चैनल है, प्लीज़ स्किप मत करो, वीडियो को बात सुन लो। देखो क्रिक टू फाइव एट जीरो लिखकर आप लोग यहाँ पे सर्च हो सकते हो, नहीं तो फिर देखो वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा, लिंक के थ्रू भी आप लोग चाहो तो यहाँ पे आ सकते हो। By the way link work नहीं तो क्रिक टू फाइव एट जीरो लिखकर आप लोग सर्च कर लेना। और जैसे ही आना गाइस, सबसे पहले पिन मैसेज आप लोग देखिएगा, छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए हो, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने मेरे नाम से फेक चैनल वगैरह क्रिएट किया हुआ है। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। बाकी हाँ, अगर सब्सक्राइबर कम दिख रहे हैं तो मैं अपने हर वीडियो में कहता हूँ, जब ठंडी में बिग बैश लीग चल रहा था तो ड्रीम इलेवन वालों की तरफ से स्ट्राइक आ गई थी, जिसमें कि जो हमारा एक लाख वाला चैनल था टेलीग्राम और यूट्यूब दोनों को डिलीट कर दिया गया था बिन बताए। तो होप आप लोग सपोर्ट करोगे तो हम लोग नेक्स्ट आईपीएल तक उतना अचीव कर लिया जाएगा, जिसमें आप लोगों का सपोर्ट हमारे लिए काफ़ी मैटर करता है। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। तो चलिए गाइस वीडियो को हम लोग यहाँ से फाइनली स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं बात करता हूँ, देखो चौथा मुकाबला खेला जाएगा C P L T twenty का, तीन सितंबर साढ़े सात बजे भारत टाइम अनुसार अपने शाम को ये मुकाबला खेला जाएगा। सेम एशिया कप के टाइम पे मुकाबला खेला जाएगा। एशिया कप का उस दिन मुकाबला है किसका किसका, श्रीलंका और अफगानिस्तान का। वीडियो देखना चाहते हो तो जाकर देख लो, चैनल पे है। वेन्यू की बात करते हैं, वार्न पार्क का ये वेन्यू रहने वाला है। पिच रिपोर्ट गाइस मैं आप लोगों को बता दूं तो यहाँ पे देखिएगा गाइस, तो अमूमन तौर पे लो स्कोरिंग मुकाबला ही होता है और जो पेसर होते हैं ना यहाँ पे काफ़ी बेहतर आप लोगों को करते हुए दिख जाएंगे। लेकिन जो मिडिल ओवर होता है, जैसे से छः से लेकर आप लोग पंद्रह ओवर के बीच में मान सकते हो, ऐसे में स्पिनर भी काफ़ी बेहतर करते हुए दिख जाएंगे। और अमूमन तौर पे गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा लो मतलब हाई स्कोरिंग मुकाबला होता नहीं है। तो होप आप लोगों को पिच रिपोर्ट यहाँ पे समझ में आ गया हो। बात करते हैं दोस्तों हेड टू हेड यहाँ पे, तो हेड टू हेड मुकाबले की बात करते हैं तो टोटल तेईस मुकाबले खेले गए हैं, जहां जमाइका टलाइवास की टीम ने दस मुकाबले वोन किए हैं, वहीं गुयाना की टीम ने बारह मुकाबले वोन किए हैं और एक मुकाबला नो रिजल्ट रहा था। देखा जाए तो ज़्यादा कोई यहाँ पे अंतर है नहीं, सिक्सटी फोर्टी का आप लोग रेशियो मान के चल सकते हो। दोस्तों बात करते हैं जमाइका टलाइवास की पिछले मुकाबले में क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन थी और प्लेयर्स के क्या कुछ मतलब यहाँ से परफॉर्मेंस आए थे। तो ब्रैंडन किंग के साथ किनार लुइस ओपनिंग करने आए थे। अब देखो ब्रैंडन किंग के बारे में गाइस मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को कहा था, जमाइका वाला जो वीडियो था जमाइका टलाइवास का जाकर देख लेना। मोस्ट ऑफ द जब सीपीएल के मुकाबले होते हैं, देखो इंटरनेशनल क्रिकेट में भले ये फ्लॉप जाए, लेकिन जब डोमेस्टिक सीपीएल खेला जाता है तो काफ़ी बेहतर इनका परफॉर्मेंस आता है। मुझे जहां तक गाइज याद आ रहा है दो हज़ार उन्नीस में ये हाईएस्ट रन स्कोरर थे सीपीएल में। सीपीएल जैसे टूर्नामेंट में गाइज जो कि कह सकते हो मतलब काफ़ी बड़े बड़े नाम खेलते हैं, जिसमें लेंडन सिमंस खेलते हैं, क्रिस गेल खेलते हैं, इवन लुइस खेलते हैं, वैसे में एक युवा आके हाईएस्ट रन स्कोर कर देता है, काफ़ी बड़ी बात होती है गाइज।
उसके बाद यहाँ से बात करते हैं किनार लुइस की, अड़तालीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था, काफ़ी हार्ड हिटर बैट्समैन है। देखो इनके अंदर थोड़ा सा सिर्फ कंसिस्टेंसी की प्रॉब्लम है, अगर ये कंसिस्टेंट स्कोर बनाने लगे ना तो ये कह सकते हो एक बहुत ही अच्छा फ्यूचर है, जो कि कहीं ना कहीं क्रिस गेल इवन लुइस जैसे खिलाड़ी को रिप्लेस कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से हम लोग बात करते हैं, देखो कैप्टन रोवमैन पॉवेल हैं जो कि team के तीस रनों का स्कोर इन्होंने किया था। इंटरनेशनल क्रिकेट में ये मिडिल ऑर्डर में खेलते हैं, लेकिन सीपीएल में ये वन डाउन खेलते हैं। मोस्ट ऑफ द मैचेस में ये वन डाउन ही खेलेंगे और देखोगे तो काफ़ी मतलब बेहतर ये हिटिंग करते हैं। हिटिंग एबिलिटी इनके में काफ़ी अच्छा है और कंसिस्टेंट हिटिंग करते हैं। वहीं फेबिन एलन की बात करते हैं तो तीन रनों का स्कोर इन्होंने किया था और आई थिंक बॉलिंग नहीं किए थे। बाकी आमिर जैंगो जो कि team के विकेट कीपर हैं, इनको ना बैटिंग मिली थी। हाँ तो एज अ बैट्समैन खेल रहे हैं तो इनको बैटिंग नहीं मिली थी। बाकी शमरा ब्रुक्स इनको भी बैटिंग नहीं मिली थी। इमाद वसीम पाकिस्तानी यहाँ पे बॉलर हैं जिन्होंने दो विकेट निकाला था। वही क्रिस ग्रीन की बात करते हैं तो एक विकेट इन, सॉरी इनको विकेटलेस चले गए थे ये। बाकी मोहम्मद आमिर गाइस एक कह सकते हो लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम काफ़ी बेहतर बॉलर हैं जो कि पाकिस्तान से आते हैं, एक विकेट इनको मिला था। बाकी मिगल प्रूटियस गाइस दो विकेट इनके नाम आया था। वही निकोलस गॉर्डन जो कि एक यंग खिलाड़ी खेल रहे थे, तीन विकेट इनके नाम आया था। बात करते हैं यहाँ से दोस्तों क्या कुछ यहाँ से इनके ओपनर और डेथ बॉलर हो सकते हैं। तो देखो तो मोहम्मद आमिर के साथ क्रिस ग्रीन आप लोगों को ओपनिंग बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं। वहीं डेथ में बात करते हैं तो मिगल प्रूटियस के साथ निकोलस गॉर्डन को आप लोग डेथ में मान के चल सकते हो। बात करते हैं दूसरी team guys Guyana Amazon Warrior की क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग इलेवन हो सकती है। तो इनके तरफ से मैं आप लोगों को प्लेइंग इलेवन बता देता हूं, उसके बाद इनके तरफ से जो प्लेयर्स का ओवरऑल रिकॉर्ड है आप लोगों के सामने सारा रखने की पूरी कोशिश करूंगा। तो देखो पॉल स्टर्लिंग के साथ हो सकता है शाई होप ओपनिंग करते हुए आप लोगों को दिख जाए। वन डाउन यहाँ पे चंद्रपाउल हेमराज खेलते हुए दिख सकते हैं। टू डाउन यहाँ पे कॉलिन इंग्राम खेलते हुए दिख सकते हैं जो कि साउथ अफ्रीका से आते हैं। बाकी हो सकते हैं यहाँ पे पाँच नंबर पे शिमरोन हेटमायर खेलें, उसके बाद कीमो पॉल खेलते हुए दिख सकते हैं। रोमारियो शेफर्ड है, ओडेन स्मिथ है, इमरान ताहिर है, तबरेज शमसी है, वक्कार शमिल खेल। कुछ ये हो सकती है गाइस गयाना अमेजोन वॉरियर की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। अगर बात करते हैं इनके तरफ से प्लेयर्स क्या कुछ रिकॉर्ड रखते हैं तो सबसे पहले नाम आता है रोशन फोर्ड बीटोन का, जो right arm fast medium bowling करते हैं। अड़तालीस मुकाबले में बयालीस विकेट इनके नाम है गाइस। डोमेस्टिक का रिकॉर्ड मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बाकी देखो Jermaine Blackwood overall T twenty का रिकॉर्ड इनका देखो, राइट हैंड बैटिंग करते हैं। ये मोस्ट ऑफ द मैचेस में वैसे टेस्ट मुकाबले के खिलाड़ी माने जाते हैं। सत्ताईस मुकाबले तीन सौ संतावन रन, सत्रह का इनका एवरेज है। उसके बाद चंद्रपाउल हेमराज की बात करते हैं, लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, तैंतीस मुकाबले सात सौ तीस रन गाइस, तेईस का इनका एवरेज है। Shimron Hetmyer left hand batting करते हैं, एक सौ पैंतालीस मुकाबले में दो हज़ार सात सौ चौरासी रन, छब्बीस का इनका एवरेज है। शाई होप के बारे में बता दूंगा, देखो राइट हैंड बैटिंग करते हैं। टी ट्वेंटी में बहुत बड़ा इनका नाम है नहीं, हाँ वनडे क्रिकेट रहता तो वनडे के मतलब फॉर्मेट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया ये मजे हुए खिलाड़ी हैं। चौवन मुकाबले नौ सौ उनासी रन, उन्नीस का मैच गाइज इनका एवरेज, जो कि इनके मतलब टैलेंट को नहीं बयां कर रहे हैं। Imran Tahir guys leg spin bowling करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, आप खुद देख सकते हो। तीन सौ बासठ मुकाबले में चार सौ चौवन विकेट है गाइज, ओवरऑल टी ट्वेंटी में। वही कॉलिन इंग्रम की बात करते हैं, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, ये भी दुनिया भर में जाके टी ट्वेंटी लीग खेलते हैं। तीन सौ सत्रह मुकाबले सात हज़ार सात सौ इक्कीस रन, उनतीस का बैटिंग से इनका एवरेज है। बात करते हैं यहाँ से हेनरिच क्लासन टॉप थ्री, यहाँ पे सब, यहाँ पे आप लोगों को साउथ अफ्रीका नाम देखने को मिल रहा है। राइट हैंड बैटिंग करते हैं, एक सौ चौबीस मुकाबले में दो हज़ार तीन सौ पैंतीस रन, अट्ठाईस का इनका एवरेज है। गुदेकेंश मोटी गाइज, अभी आप लोगों को मालूम होगा बांग्लादेश के खिलाफ दो तीन महीने पहले सीरीज खेली जा रही थी वेस्ट इंडीज़ की, उसमें ये खिलाड़ी काफ़ी इंप्रेस कर रहा था। सात मुकाबले में आठ विकेट इनके नाम है टी ट्वेंटी में। गाइज इनके तरफ से एक खिलाड़ी है मैथ्यू नैंदू, ठीक है, इन्होंने आज तक कोई भी टी ट्वेंटी खेला नहीं है, खेले होंगे लेकिन रिकॉर्ड नहीं मिल रहा था, तो मैंने आप लोगों को यहाँ पे इनका कौन सा रिकॉर्ड दिखाया है, इनका डोमेस्टिक ओडीआई का रिकॉर्ड मैंने दिखाया है। राइट हैंड बैटिंग करता है, right arm off off break bowling करता है। इनका डोमेस्टिक का जरा आप रिकॉर्ड देखिए, एक रन प्लस जीरो विकेट, सात रन प्लस दो विकेट, एक सौ अट्ठाईस रन प्लस दो विकेट, सात रन प्लस जीरो विकेट, आठ, आठ रन प्लस एक विकेट। आप लोग देख सकते हो गाइस, ये इनको ओडीआई का रिकॉर्ड है, मतलब इंटरनेशनल नहीं है, ओडीडी डोमेस्टिक का रिकॉर्ड है। तो आप लोग यहाँ से इनका रिकॉर्ड देख सकते हैं, एक ऑलराउंडर की भूमिका निभा सकते हैं। कीमो पॉल के बारे में बता दूं गाइस, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, right arm fast medium bowling करेंगे, इक्यासी मुकाबले में पाँच सौ बाईस रन, चौदह का एवरेज है, बॉलिंग से बहत्तर पारी में सत्तर विकेट भी इनके नाम है। तो ऑन ऑन एवरेज एक विकेट हर मुकाबले में निकाल के दे सकते हैं। वेरेंसी पारनवाल परमाउल के बारे में बता दूं, slow left arm orthodox bowling करते हैं, नवासी मुकाबले में इकसठ विकेट इनके नाम है। थोड़ा सा मुझे विकेट एबिलिटी इनकी सही नहीं लग रहा, क्योंकि देख सकते हो गाइस लगभग नब्बे मैच खेल के मात्र इकसठ ही विकेट निकाले हैं। Tabraiz Shamsi guys left wrist arm left arm wrist spin bowling करेंगे, ठीक है, एक सौ छियानवे मुकाबले में दो सौ पच्चीस विकेट गाइस इनके नाम है। बाकी Romario Shepherd right hand batting करते हैं, right arm fast medium bowling करेंगे, एज आ ऑलराउंडर खेलेंगे, छप्पन मुकाबले में चार सौ चौवन रन, छब्बीस का एवरेज है, बॉलिंग बॉलिंग से इक्यावन पारी में पैंसठ विकेट भी इनके नाम है। बाकी जूनियर सिंक्लेयर के बारे में बता दूं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, राइट आर्म ऑफ ब्रेक करेंगे, इनके बारे में गाइस कोई भी रिकॉर्ड नहीं मिला था, मैंने बहुत ही सर्च किया था लेकिन कोई रिकॉर्ड मैं इनके बारे में नहीं निकाल पाया था। अगर मिलता है गाइस तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे ज़रूर प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी देखो ओडेन स्मिथ की बात करते हैं, राइट हैंड बैटिंग करेंगे, right arm fast medium bowling करेंगे, पचास मुकाबले में तीन सौ रन, पंद्रह का एवरेज है, वहीं बॉलिंग से उनचास पारी में पचपन विकेट भी इनके नाम है। बाकी पॉल स्टर्लिंग के बारे में बात करते हैं तो राइट हैंड बैटिंग करते हैं, तीन सौ सतहत्तर मुकाबले सात हज़ार छः सौ तैंतीस रन, सोलह का महज गाइस इनका आ, कह सकते हो एवरेज है, लेकिन खिलाड़ी बहुत ही ज़बरदस्त हैं। वकार सलाम खेल के बात करते हैं, लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन ये भी बॉलिंग करते हैं, तेईस मुकाबले में तैंतीस विकेट इनके नाम है। गाइस यहाँ पे देखो मैं एक चीज़ मतलब गलत बता दिया था, यहाँ पे देखो पॉल स्टर्लिंग का एवरेज छब्बीस का मैंने सोलह का बता दिया था, तो वही मैं चेक करने गया था। छब्बीस का एवरेज है गाइस, तीन सौ सतहत्तर मुकाबले में सात हज़ार छः सौ तैंतीस रन है। तो होप यहाँ से मैंने सही कर दिया तो आप लोगों को समझ में आई होगा। बाकी देखो जमाइका टाइगर्स के भी ओवरऑल सारे खिलाड़ियों का मैंने यहाँ पे रिकॉर्ड मेंशन किया, पिछले वीडियो में मैंने बताया भी है, अगर फिर से बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो अगर आप लोग चाहो तो यहाँ से रीड कर सकते हो, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो तो आप लोगों को टीम बनाने में काफ़ी आसानी हो जाएगा। तो यहाँ से इनके तरफ से सारे खिलाड़ी हैं, देखो संदीप लमिछाने हैं, अभी इनका तो मुकाबला चल रहा है नेपाल और केन्या के बीच में, तो वहाँ पर ये बिजी हैं, अगर आते हैं थोड़े मैच के बाद तो आप लोग इनका रिकॉर्ड देख सकते हो। बाकी और भी खिलाड़ी हैं जिनका रिकॉर्ड आप चाहो तो यहाँ से देख सकते हो।
चलते हैं गाइस ड्रीम इलेवन पर और देखते हैं इस मुकाबले से रिलेटेड हमारी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है। बात करते हैं दोस्तों, देखो सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन का, तो आप लोगों को चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सेफ में कीना लुइस सबसे सेफ रहेंगे क्योंकि ओपनिंग आएंगे। वहीं देखो शाई होप एक सेफ में ऑप्शन रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा मुझको टी ट्वेंटी के माफी उतने अच्छे खिलाड़ी लगते नहीं हैं। हाँ ये हो सकता है कि थोड़ा स्लो खेलेंगे, लेकिन आप लोगों को तीस पैंतीस ईजिली करके दे सकते हैं, तो आप चाहो तो बिल्कुल इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। बाकी हेनरिच क्लासन ए जैंगो नीचे खेलने वाले हैं तो लेने का भी कोई सेंस बनता नहीं है। बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से, तो पॉवेल रहने वाले मेरी टीम में ब्रैंडन किंग है, शिमरॉन हेटमायर है और पॉल स्टर्लिंग को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। आप ये कर सकते हो, हेटमायर को ड्रॉप करके आप चाहो तो शाई होप को अपने टीम में ट्राई कर सकते हो, लेकिन फिर गाइज मैं चाह नहीं रहा हूँ कि दोनों ओपनर को अपनी टीम में लूँ, क्योंकि हो बहुत बार देखने को मिलता है कि स्टार्टिंग में एक विकेट गिर जाता है। तो ऐसे में आप पॉल स्टर्लिंग को ड्रॉप करके चाहो तो शाई होप को ले लो, फिर यहाँ से शिमरॉन हेटमायर को ले लो, लेकिन फिलहाल के लिए गाइज मैं यहाँ से शाई होप को ही ड्रॉप करके चल रहा हूँ और पॉल स्टर्लिंग मेरी टीम में रहने वाले हैं। बाकी देखोगे तो हेमराज का ऑप्शन है जो कि आप लोगों को चार नंबर पर I think खेलते हुए दिखे। और बता दूंगा देखो पहला मुकाबला है तो कंफर्म बैटिंग डाउन मुझको भी नहीं मालूम है, लेकिन जहां तक मैंने रिसर्च करके लिखा है गाइस सही ही होना चाहिए, एटी परसेंट चांसेस है, लेकिन अगर कोई मतलब इधर उधर हो जाता है तो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे बता दूंगा। बात करते हैं यहाँ से ऑलराउंडर सेक्शन से, तो Odean Smith, Imad Wasim, R Shepherd को मैंने अपनी टीम में रखा। अब देखो फिन एलन पिछले मुकाबले में बॉलिंग नहीं किए थे, अगर बॉलिंग नहीं करते हैं, लेकिन हाँ ये है कि गाइस तीन नंबर पे I think खेले थे लेकिन बॉलिंग नहीं किए थे, तो एज अ बैट्समैन अगर चाहो तो आप अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो। लेकिन मुझको अगर बॉल मतलब ऐसा कोई ऑलराउंडर मिल रहा है जो बढ़िया बॉलिंग भी करता है तो भाई तो फिर इनको लेने का कोई सेंस बनता नहीं है। तो इस वजह से शेफर्ड और ओडेन स्मिथ को मैंने लिया है, जो कि कन्फर्म अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो डेथ में भी बॉलिंग कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ से बॉलिंग सेक्शन का, तो तबरेज़ शम्सी, मोहम्मद आमिर, इमरान ताहिर मेरी टीम में रहने वाले हैं। अब एन गॉर्डन पिछले मुकाबले में तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग इनके साथ जा रहे हैं, आप चाहो तो बिल्कुल जा सकते हो, लेकिन जमाइका की टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी तभी मैं इनको प्रेफर करूंगा। वही एम प्रीटोरियस की भी बात करते हैं तो ये उन, इनका भी वही है गाइस कि पहले बॉलिंग करती है तो आप लोग बिल्कुल प्रेफर कर सकते हो, क्योंकि डेथ में बॉलिंग कर सकते हैं ये लोग। बाकी फिलहाल के लिए कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है। हाँ ग्रैंड लीग में जी मोटी को आप लोग जरूर ट्राई करना है गाइस, क्योंकि बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं ये। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो देखोगे गाइस तो आप लोग सारे लोग यहाँ पे ब्रैंडन किंग को कैप्टन बनाए। पिछले मुकाबले का परफॉर्मेंस देखकर 89 रनों की पारी इन्होंने खेला था। और देखो सीपीएल में ये रन करते हैं, भले से इंटरनेशनल क्रिकेट में फ्लॉप हो जाए, मैं आप लोगों को बार बार कह रहा हूँ सीपीएल में इनके बैट से अच्छा खासा रन आता है, तो आप लोग चाहो तो बिल्कुल कैप्टन बना सकते हो। लेकिन फिलहाल के लिए ओडेन स्मिथ, रोमारियो शेफर्ड को मैं सीवीसी ट्राई करके चल रहा हूँ। अब देखो फाइनल टीम है नहीं, फाइनल टीम हो सकता है टॉस के बाद मैं यहाँ पे अपडेट करूँ, जिसके लिए आप टेलीग्राम से ज्वाइन हो सकते हो। तो फिलहाल देखोगे तो Odean Smith captain, vice captain R Shepherd और रोमारियो शेफर्ड, फिलहाल कुछ ये खिलाड़ी मेरे टीम में है। लेकिन बता दूं आप लोग प्लीज़ टेलीग्राम पे आ जाना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मैंने दे दिया, वहां से आप लोग आ सकते हो। लिंक वर्क नहीं करेगा तो मैं आप लोगों को बता दिया हूं क्या करना है। आप लोगों को क्रिक टू फाइव एट जीरो लिख कर सर्च कर लेना है। बाकी सर्चिंग से आना तो सबसे पहले पिन मैसेज देख लेना, छः जून का मैसेज होगा तो आप लोग सही जगह पे आए होगे, तो होप आप लोग ज्वाइन हो जाओगे। बाकी गाइस देखो सब्सक्राइबर देखकर प्लीज़ मुझको जज मत करना, छः साल हुआ गाइस ड्रीम इलेवन का एक्सपीरियंस है। बाकी हाँ यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेना, नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को कोई भी मुकाबले से रिलेटेड आ सकती है, बहुत ही अच्छी वीडियो आएगी गाइस। और देख सकते हो गाइस आप लोगों के लिए कितनी मेहनत की जाती है, पूरा इन्फॉर्मेशन निकालता हूँ गाइस एक एक खिलाड़ी के, पूरा ओवरऑल रिकॉर्ड निकालता हूँ, आप लोगों को बताता हूँ।
कई लोग ये करते हैं, सिर्फ ड्रीम इलेवन एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे और कुछ खिलाड़ी को सिलेक्ट करके आप लोगों को दिखा देते हैं। और मैं गाइस रियली बता रहा हूँ, उनके वीडियो में तीस हज़ार चालीस हज़ार व्यू ऐसे ही आया होते हैं और यहाँ पे इतना मेहनत करने के बाद सही रिस्पॉन्स गाइस नहीं दे पाते हो आप लोग, तो काफ़ी बुरा लगता है। तो होप आप लोग बात समझ रहे होगे। बाकी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।